उत्तर प्रदेश यानि एक्स्प्रेस प्रदेश में आज दिख रही है विकास की गती। वह विकास जिससे बढ़ रही है आम जनमानस में खुशाली। बढ़ रहा है रोजगार, महिलाओं में आत्म विश्वास और हो रहा है किसानों का जीवन खुशाल। दोहग 21 सदी के भारत की आवशक्ताओं के अनुरूप विकास का रोड मैप तयार किया। निवेश और ईज ओफ लिविंग के लिए जरूरी कनेक्टिविटी को प्राथमिक्ता देते हुए सडक, रेल, वाटर, एर कनेक्टिविटी इंफ्रस्ट्रक्चर में रिकॉर्ड विक इंफ्रस्ट्रक्चर के चव मुखी विकास को माननिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा शुरू किये गए प्रधानमंत्री गती शक्ती कारेक्रम से एक नई गती मिली है। की लागत से Regional Rapid Transport System, उत्तर प्रधेश को पूरी दुनिया के साथ एर कनेक्टिविटी देने वाला 30,000 करोड की लागत से Noida International Airport, तधा देश की रक्षा शक्ती को बढ़ाने वाले 4,000 करोड के निवेश से Defense Industrial Corridor का निर्मान Mission Mode बर चल रहा है। इंटर कनेक्टिविटी में अग्रणी राजे बन गया है। गंगा एक्सप्रेस वे। 36,000 करोड की लागत से बनने वाला 594 किलोमीटर लंबा गंगा एक्सप्रेस वे। उत्तर प्रदेश के मेरट, हापुड, बुलंद शहर, अम्रोहा, संभल, बदाईू, शहजहापुर, हर्दोई, उन्नाव, राइबरेली, प्रतापगड और प्रयाग राज को राज्ज की राजधानी के साथ साथ राष्ट्र की राजधानी से भी जुड़ेगा। और रोजगार एवं स्थानिय उद्योगों को बढ़ावा दे कर तेजी से विकास करेगा। गंगा एक्सप्रस वे प्रदेश के किसानों के लिए भी सौगात सावित होगा। वह अपने क्रिशी उत्पाद और फसलों जैसे धान, गन्ना, दलहन, तिलहन, फल, सबजी, प्रसंसकरण एवं दुग्द उत्पादों को पूरे उत्तर प्रदेश के साथ देश के सभी बड़े बाजारों तक पहुचा सकेंगे और उनके जीवन में विकास के नए रास्ते खुलेंगे। जहां पहले उत्तर प्रदेश के पूर्वी छोर से पश्टिमी छोर का सफर 12 से 14 घंटे का होता था वहीं गंगा एक्सप्रेसवे बनने से यह सफर मात्र 6 घंटे में पूरा किया जा सकेगा। ग्रामीन क्षेत्रों में कनेक्टिविटी बढ़ने से गाउं के साथ साथ प्रदेश की अर्थ विवस्था को भी मजबूती मिलेगी। एक्सप्रेसवे के दोनों ओर राइट ओफ वे का निर्मान भी कराया जाएगा, जिस पर सौर उर्जा सिस्टम स्थापित कर, परियोजना के लिए उर्जा उपलब्ध कराई जाएगी। सड़क के बीचों बीच, युटिलिटी डक्ट का निर्मान भी कराया जाएगा, जिससे भविश्य में क किसी भी प्रकार की युटिलिटी स्थापित करने के लिए सडक की खुदाई नहीं करनी पड़ेगी। एक्सप्रस्वे पर प्रवेश्व निकासी के लिए इंटरचेंज की सुविधा तथा अवश्यक जगों पर आरोबी, छोटे बड़े पुल एवं अंडर पास का निर्मान भी कराया जाएगा। एक्सप्रस्वे का निर्मान कार्य जल्द से जल्द शुरू करने के लिए करोना काल में भी भूमी अधिग्रहन किया गया। इश की राजधानी से जुड़ेगा।